हेलो बच्चों नमस्कार। हाँ बस आई मैं सामने, ठीक है। तो बस कमेंट हुए सेट और मैं भी बिल्कुल सामने। हाँ हेमा, काजल, सबको नमस्ते भाई। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ठीक है। तो सभी को नमस्ते, राम राम और प्रणाम। आप देख रहे हैं Mannu Rathee YouTube channel. DSSSB 2024 जो कि अभी आएगी पीआरटी की भर्ती, उसकी तैयारी मगर हम आज से ही कर रहे हैं, अभी से कर रहे हैं। और एनटीटी के 1500 पद जो हैं DSSSB में आए हुए हैं, जिसका फॉर्म भी भरा जा चुका है। तो क्लास करते हैं स्टार्ट। पार्ट बी के 100 मार्क्स का हम पीवाईपी यानी प्रीवियस ईयर पेपर से सॉल्यूशन करते हैं। ये जितने ढेर सारे दिल मुझे भेजे हैं बेटा, दिल से आप चाहती हूँ कि आपकी परीक्षा पास हो, उसके लिए पूरा जी तोड़ मेहनत करेंगे और रोज़ पढ़ेंगे। हाँ, चंडीगढ़ पीआरटी की भाई डेट भी आ गई है, मैं अभी उसकी भी जानकारी बना दूंगी। और जो भी बीएड है मेरा भाई बहन, ठीक है, टीजीटी चंडीगढ़ टीजीटी के पद आ गए हैं, उसको लेकर मैंने वीडियो बना दी है। 303 पोस्ट आई हैं भाई। तो जो भी बीएड वाला है ना और पेपर टू पास है तो एलिजिबिलिटी देख लेना और फॉर्म भर देना, ठीक है भाई। आ, कोर्स अलग से एनआईओएस नहीं पढ़ना होगा, जो हम पार्ट बी में थियोरी करा रहे हैं उसमें एनआईओएस बेस्ड और जो भी और एक्स्ट्रा पोर्शन है उसको अच्छे लेवल का करके करा रहे हैं, ठीक है। तो करें स्टार्ट। सभी क्लास को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। हेमा ने बहुत अच्छी बात की है, ठीक। कोई बात नहीं, अगर क्रिएटिव वीडियो गलत हो गया तो वह डीवी के टाइम बता देना। अब इतना हाई हाई मचाने की डेट नहीं है आपकी, तो एग्जाम की डेट ही आ गई है। पीआरटी वालों की, चंडीगढ़ पीआरटी और चंडीगढ़ एनटीटी की डेट आ गई है। और मैं अभी नहीं बताऊंगी, फिर तुम मेरे वाली वीडियो नहीं देखोगे, ठीक है। <laughs> तो चलिए अब आगे कर लेते हैं। तो DSSSB 2024 previous year paper 7/3/2022 shift one का हम कर रहे हैं। शिफ्ट टू का जो है भाई मैंने डेमो में करा दिया था। आज जो है हम कितने क्वेश्चन हो गए हैं बताओ, आज कहाँ से करने हैं? आकाश बताएगा भाई। कुछ ही लड़के दिखते हैं क्लास में, सारी लड़कियां ही लड़कियां आ जाती हैं रोटी टुक्के के टाइम पे, देखिए पढ़ने आती हैं वो, ठीक है। तो मैं बिल्कुल दिल से सलाम है, ठीक। हाँ आकाश ने लिख दिया 51 से। निशा कल 50वां कर लिया था मेरी बेटी, हमने करा था, ठीक है। तो 51 से लेकर आज हम 75 तक सवाल करेंगे, ठीक है जी। ये हमारे बैच चल रहे हैं। DSSSB prt का बैच जो है पहले 1000 बच्चों के लिए 700 का है, ठीक है। मैं जब तक बोलती रहूँगी जब तक जो है 1000 नहीं होंगे, क्योंकि फिर मैं बोल दूँगी कि नहीं अब 900 का हो गया। तो इसलिए मैं चाहती हूँ जो लाइव देख रहा है वो 700 में बैच ले ले, तो इसलिए मैं बता रही हूँ। बाकी ये बैचेज है जो आप Notebook academy application से ले सकते हैं, ठीक है।
तो आज का क्लास का 51वां क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। अब देखिए स्टैटिस्टिक्स से क्वेश्चन आ गया है, सांख्यिकी भी पूछ लेते हैं, ठीक। तो शुरू करते हैं सवाल, जिसके जो भी सवाल हैं, ठीक है, वो मुझसे एंड में पूछ सकता है। टीजीटी म्यूजिक की बेटा मैंने चंडीगढ़ में वीडियो बनाई है, वो सैंतीस वर्ष ही है वहाँ पे उम्र जनरल की, ठीक है। कुछ नहीं होगा भाई, क्रिएटिव वीडियो मत ले टेंशन, वहाँ पे दिखा दियो कि ये गलती हो गई, एरर हो गया, इतना कुछ नहीं होता उससे। चलो भाई, हाँ डबास मैंने देख लिया बेटा, इस क्लास के बाद मैं कराती हूँ, ठीक। तो 51वां क्वेश्चन करते हैं सब। देखिए क्लास में आ जाइए, ध्यान एकाग्रित कीजिए, ठीक है, लंबी लंबी सांसें लीजिए और अब पढ़ने के लिए तैयार हो जाइए। एक लंबी सांस लेते हैं आंख बंद करके, सारी नेगेटिविटी नाक से निकाल दो और अब पढ़ने के लिए तैयार हो जाइए, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अगर हम कैलकुलेट करते हैं मोड, मोड वो होता है जो किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन में सबसे ज़्यादा आता है। थ्री मीडियन, मीडियन होता है आपका जो आपका बीचों बीच होता है। जैसे अगर हम पांच टर्म्स लें, X one, X two, X three, X four और एक्स फाइव, तो ये जो हमारा बीचों बीच हुआ ये मीडियन हुआ। मीन होती है आपकी एवरेज। मीन अगर हम इसका निकालें तो हमारा होगा, बताओ मैं बोल रही हूँ मीन निकाले, वो सीरी बोल रही है मीन ऐसे निकालो आईपैड में, <laughs> मैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भैया कमाल हो रखा है। मीन हम निकालेंगे X one plus X two plus X three plus X four plus X five भाग में पाँच, जितनी नंबर ऑफ टर्म्स होती है। मगर ये फॉर्मूला गलत है। मोड जो होता है वो three median minus two mean होता है, ठीक है। रेंज जो होती है वो आपका डिफरेंस होता है आपका लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट ऑब्जर्वेशन, जो सबसे बड़ी होती है उससे स्मॉलेस्ट करते हैं माइनस, तो वो रेंज दिखाती है, सही है। तो सिर्फ टू सही है, आपका आंसर ए रहेगा। अब ये देखिए पार्ट बी में स्टैटिस्टिक्स मैथ्स के क्वेश्चन आया हुआ है, तो यहाँ पे बच्चा फंसता है। अरे मैथ्स छोड़ो ना, वो पार्ट बी में भी ये बहुत ही आसान सवाल है अगर कॉन्सेप्ट जिसके क्लियर होंगे, ठीक। तो ये सही है बेटा, ठीक है। अगला, when children do listen and identify activities, जब बच्चे सुने, कान से सुन रहे हैं और पहचाने गतिविधियां करते हैं, तो प्रैक्टिस करते हैं बेसिक लैंग्वेज स्किल, सुनते हैं, सुन रहे हैं तो लिसनिंग को करते हैं, ठीक है। डेवलप करते हैं, उनकी शब्दावली बढ़ती है, जब नए शब्द सुनते हैं तो उनका अर्थ उन्हें समझ में आता है, संदर्भ से जोड़कर देखते हैं, तो ये आपका टू रहेगा, ठीक है। तो इसके बाद आएगा वन एंड टू बोथ।
ठीक, सही है। नाहिद, अन्नू, काजल, प्रीतम, हेमा, ठीक है, क्लास को लाइक कर सकते हैं सभी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तिरपन। देखिए मैं आपको स्पष्ट तौर पे कह देती हूँ, यूपी का कौन कौन बालक है जो लाइव क्लास देख रहा है अभी? बेटा सुपर टेट नहीं दिख रहा है, ठीक है। आपके सामने इस वर्ष के लिए अगर आप डीएलएड हैं तो एक चंडीगढ़ जेबीटी का पेपर है और आपके लिए DSSSB की भर्ती आई जिसका पेपर भी इसी वर्ष हो जाएगा। इसलिए देखिए मैं अभी बैच लाई, इससे पहले आपने बहुत कहा कि मैडम DSSSB का बैच ला दो, मैं नहीं लाई। तो इस चीज़ को फोकस करके पढ़ लो, ठीक है। बाकी आप समझदार हैं, बीपीएससी हो रहा है उसको भी आप टारगेट कर सकते हैं, जो सामने है उसको ध्यान में रखकर पढ़िए, ठीक है। आपका सुझाव मान लीजिए बड़ी बहन तौर के तौर पर आ, मेंटर मानते हैं वैसे मान लीजिए, मगर इस चीज़ को ध्यान दीजिए, ठीक। पीआरटी आएगा, ठीक, और इस वर्ष एग्ज़ाम भी हो जाए, बस इतना कह सकते हैं। आप वास्तव में अपने राज्य या क्षेत्र में ईवीएस के कुछ स्थानीय नुकसान देख सकते हैं। कौन सा कौन सा नुकसान है कि आपका जो रिच टॉप सॉइल है, यानी जो ऊपर वाली मिट्टी थी, वो वॉश्ड हो गई है और रिवर में, और वो रिवर बेड यानी कि किनारों पर आ गई है, ठीक है, जिसके कारण जो है फ्लड्स यानी मिट्टी कट कट के बाढ़ आ रही है, ठीक है। पहले जो थे बहुत सारे अलग अलग तरीके के प्लांट्स और एनिमल्स पाते थे, मगर बहुत सारे मर गए हैं और या फिर परमानेंट ख़त्म हो गए, ये भी आप देख रहे हैं। दोनों बातें सही हैं, तो तिरपन का आंसर आपका डी हो जाएगा। चौवन, इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो कोई मुश्किल नहीं है। चौवन में आप देखेंगे गणित अधिगम में निम्नलिखित में से कौन सी स्वमूल्यांकन की तकनीक है कि आप खुद सेल्फ असेसमेंट करते हैं। तो आप स्क्रूटनाइज करते हैं, स्क्रूटनाइज यानी कि अलग अलग करना डाटा को, ठीक है, छानबीन अलग अलग करना, ठीक है, करते हैं, कंपेयर करते हैं, तुलना करते हैं, ठीक है, ये अंक इससे बड़ा है, ये डाटा में एवरेज इतनी आ रही है, इसमें इतनी आ रही है, दोनों चीज़ें बढ़िया हैं, ठीक है, तो आपका आंसर ए रहेगा। पूजा आज धुल आज बहुत बातें कर रही है क्लास में, पूजा थोड़े आंसर मुझे भी बता दो बेटा, ठीक है। अगला आंसर बेटा पूजा बताएगी, ठीक, सबसे पहले। चलो निश्चल वेरी गुड, रेखा, नवू राय, हेमा, ठीक है, बेटा देखो, मैं आपका सिलेक्शन चाहती हूँ, इसलिए मैं कह रही हूँ ध्यान से चीज़ें कर लो। आप देखेंगे, आप यूट्यूब पे उठा कर देख लेना पार्ट बी के सॉल्यूशन अगर किसी ने कराए हो, ठीक है, कोई भी इस चीज़ में हाथ नहीं डालना चाहता, इसको कराने में जोर लगता है, ठीक है, क्योंकि इसको कराने के लिए आपको खुद भी मैथ्स आना चाहिए, <laughs> इंग्लिश में आनी चाहिए, ठीक है, आपको बहुत सारे पर्सपेक्टिव्स एजुकेशन के, फिलोसफी के, सोशियोलॉजी के, ये सारी चीज़ें, सब चीज़ों की, विषयों की पैडागॉजी, तो दम चाहिए इसे करने में, मेहनत भी लगती है। आप पढ़ेंगे नहीं तो मुझे बहुत बुरा लगेगा, मुझे मेरी मेहनत वेस्ट लगेगी, ठीक, इसलिए कहती हूँ ध्यान से पढ़ो। अब पचपन का आंसर आ गया। अब देखिए ये क्वेश्चन सीधा सीधा एन आई ओ एस के नोट से लिया गया, ठीक है, एन आई ओ एस के ब्लॉक से ये क्वेश्चन डायरेक्ट उठाया गया है। विद्यार्थी किन उपकरणों से वास्तविक परिस्थिति का लगभग प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त कर सकते हैं? Informative tool, communicative tool, constructive tool या सिचुएटिंग टूल। पहले तो मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ कि पचपन का आंसर है डी, सिचुएटिंग टूल्स, ठीक है। अब मैं समझा देती हूँ ये क्या होता है। सिचुएटिंग टूल्स होते हैं जैसे कि आपके सिमुलेशन, जो आप गेम खेलते हैं पबजी वगैरह, आपको ऐसा लगता है ना कि आप उसी में आ गए, गोली मारने वाला डुक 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 गोली मारता था, तो आपको लगता है वही कर रहे हो, तो सिमुलेशंस है। गाड़ी चला रहे हो तो ऐसा लग रहा है ऐसे ही मुड़ रहे हो, ठीक। इसके बाद आ गया आपका इंफॉर्मेटिव टूल्स, ये होते हैं जानकारी वाले, जैसे आपको इंटरनेट पे जानकारी मिल गई, होम पेज पे मिल गई, नेटवर्क वर्चुअल ड्राइव में कोई आपकी जानकारी स्टोर, स्टोर है वो। कंस्ट्रक्टिव यानी आप कुछ नया बना रहे हैं, एम एस वर्ड में आपने कुछ नया टाइप किया, एम एस पावर पॉइंट में आपने अच्छी अच्छी नई स्लाइड्स बनाई, अडोब फोटोशॉप में आपने जो है दुनिया भर के इफेक्ट्स लगा दिए, यू ग्लो मरवा दिए चेहरे के, है ना। कम्युनिकेटिव टूल यानी संप्रेषण, आप कोई चीज़ इधर से उधर भेज रहे हैं, जानकारी ईमेल के थ्रू भेजते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मेल। ईमेल की फुल फॉर्म क्या होती है बेटा? Electronic mail. एसएमएस की फुल फॉर्म क्या होती है? Short message service. आप शॉर्ट में जानकारी इधर उधर पहुंचाते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, तो वो कम्युनिकेटिव टूल कहलाए, ठीक है। तो ये आ गया, कोई दिक्कत इसमें? भाई पार्ट बी के लिए कोई एक बुक नहीं है जिसको मैं बता पाऊँ, ठीक है। मैंने भी एक किताब से तैयारी नहीं की थी, और जब मैं पेपर सॉल्व कर रही हूँ तो भी मुझे लगता है कि ऐसी कोई एक किताब नहीं है जो कि रामबाण किताब हो। हाँ, एन आई ओ एस जो है वो आपको एक ओरिएंटेशन देता है, जो कि आपको बताता है कि हाँ ये चीज़ें तो करनी ही करनी, जिसमें से आपके मैं कहूँ तो फोर्टी फिफ्टी परसेंट कोर्स कवर होता है।
अब देखो, अब ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया? हिंदी के कंटेंट से आ गया, ठीक, कैसे आ गया? अब यहाँ पे बोलियो वगैरह की सारी बातें हैं। हिंदी का प्रकार विवरण का निम्नलिखित में से कौन सा युगम सही है? खड़ी बोली हिंदी के इस रूप को वर्तमान में मानक हिंदी माना जाता है, ये बिल्कुल माना जाता है। हमने हिंदी व्याकरण जब हितेश सर करा रहे हैं हिंदी भाषा का परिचय, तो आपने ये बात की होगी, ठीक है भाई। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है एनटीटी वाले कि तुम्हारे सब्जेक्ट रिलेटेड ही क्वेश्चन आ जाएंगे, तुम्हारे सीडीपी भी उठ के आ सकती है, तुम्हारे ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं। ऐसा आप पेपर उठाकर देख लो, हुआ है, ठीक है। पीआरटी में तो इंग्लिश के ग्रामर के क्वेश्चन भी पूछ लिए थे एक दो बार 2019 वाले सेट में, तो चीज़ें ध्यान से देखो। तो Hindustani both Hindi and Urdu are a part of this form of Hindi, बिल्कुल हिंदुस्तानी हिंदी और उर्दू दोनों उसकी शब्दावली इसका भाग होती है, ठीक है। तो ये दोनों बातें सही हैं, ठीक है। हिंदुस्तानी में जो है आपके तत्सम यानी संस्कृत के शब्द भी होते हैं और हिंदी प्लस उर्दू के अरबी फारसी वाले शब्द भी होते हैं, तो दोनों बातें सही हैं। सही पूछा था तो आपका आंसर ए आ जाए। अगला 57, अब ये देखिए, ये सीटेट की पेडागॉजी जैसा क्वेश्चन पूछ लिया। छात्रों को हम हेट्रोजीनियस वे में यानी मिक्स ग्रुपिंग, ऐसा नहीं कि होशियार एक जैसे एक साथ, रद्दी एक साथ, वो कहलाती है होमोजीनियस ग्रुपिंग, ठीक है, जिसको हम बेकार मानते हैं। तो हेट्रोजीनियस तो अच्छी हो गई, मिक्स ग्रुपिंग हो गई। हेल्प छात्रों को अन्य छात्रों को धीमा या उन्नत के रूप में लेबल करने से रोकने में मदद करती है, मिक्स ग्रुपिंग करते हैं, बिल्कुल सही। केवल मेधावी छात्रों के प्रदर्शन और प्रगति को प्रभावित करती है, केवल मेधावी वालों को थोड़ी करती है, ये तो सभी को करती है। तो 57 का आंसर आ जाएगा आपका सी, सभी प्रभावित होते हैं, ओनली वन। देखो ध्यान से करना है, सी में लिखा है ओनली वन, वन सही है तो ऐसे पहुंचना है आंसर तक, ठीक है। मनीषा, ज्योति, आकाश, नाहिद वेरी गुड, बाकी भी वेरी गुड। लो भाई एक और स्टैटिस्टिक्स से क्वेश्चन आ गया, ठीक। हाँ तो मुझे लगता है कि इसमें क्वेश्चन में <laughs> मैं अब आपको लिख कर ही देना पड़ेगा। देखिए क्वेश्चन ये है, आपको मैं दिखा देती हूँ। ये एक फॉर्मूला होता है मीडियन का, L plus N by two minus C F upon F into H. Question यही देख लो, वो फॉर्मूला वहाँ लिखा नहीं हुआ, यही फॉर्मूला है वो। मीडियन क्या होता है देख लीजिए कि हम मान लीजिए क्लास इंटरवल है 20 का, 0 से 20, 20 से 40, 40 से 60, 60 से 80, 80 से 100, 100 से 120, 120 से 40। तो क्लास इंटरवल की हाइट कितनी हुई, यहाँ पर हाइट कितनी हुई, 120 से 40 में गैप कितने का है, बीस का। ये है उसकी फ्रीक्वेंसी, यानी कि कितनी टर्म्स है इसमें, छः आठ दस बारह छः पाँच तीन, टोटल टर्म्स कितनी हो गई पचास। ठीक, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हम कैसे निकालते हैं, पहली को पहला लिख दो, फिर इन दोनों को प्लस करके यहाँ लिख दो, इन दोनों को प्लस करके यहाँ लिख दो, इन दोनों को प्लस करके यहाँ, इन दोनों को प्लस करके यहाँ, इन दोनों को प्लस करके, ओ एक मिनट, आप क्या करते हैं, देखिए यहाँ से देखिए, फर्स्ट टर्म को तो ऐसे लिख देते हैं, छः प्लस आठ आपका चौदह आ गया, तो चौदह में दस जोड़ेंगे तो यहाँ पे आप चौबीस लिखेंगे, बारह में चौबीस छत्तीस, छः में छत्तीस बयालीस, पाँच में बयालीस सैंतालीस, सैंतालीस में तीन पचास, और ये और ये सेम होते हैं क्योंकि आप ऐड कर रहे हैं। ठीक है, आ गया समझ में? ये आपने दसवीं में निकालना सीखा होगा। अब मीडियन क्या होता है? मीडियन होता है कि हम लिखते हैं L plus N by two minus C F upon F into H. अब यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारी मीडियन वाली तीन ऊपर के छोड़ दिए, तीन नीचे के छोड़ दिए, तो मीडियन क्लास कौन सी हुई, साठ अस्सी वाली। इसमें लोअर लिमिट कितनी हुई, साठ की हुई। ठीक है, प्लस एन बाई टू यानी नंबर ऑफ टर्म्स को दो से भाग कर देंगे, पचास को दो से भाग किया पच्चीस, माइनस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो इससे बिल्कुल एक पहले की है तो वो ये है चौबीस, अपॉन फ्रीक्वेंसी जो यहाँ पर थी वो बारह, इंटू आपकी हाइट कितनी थी यानी साठ और अस्सी के बीच में कितना है, बीस का गैप। इस तरीके से आप मीडियन निकालते हैं। ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं एल है आपका माध्यक वर्ग की निम्न सीमा, एन है आपका प्रेक्षणों फ्रीक्वेंसी की संख्या, सी एफ है माध्यक वर्ग से ठीक पहले वाले वर्ग की संचयी बारंबारता, एफ है आपका माध्यक वर्ग की बारंबारता, एच है आपका वर्ग माप क्लास इंटरवल की हाइट। ठीक, तो इस तरीके से हम फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, मीडियन निकालते हैं सॉरी। ठीक है, तो ये हमें आना चाहिए। आया यहाँ पे समझ में? मीडियन का फॉर्मूला याद होना चाहिए। कोई दिक्कत किसी को पहले तो ये बताओ। सारे मैथ्स आते ही ऐसे भाग गए जैसे पता नहीं सांप सूंघ गया। क्या सांप सूंघ गया? दसवीं में तुमने स्टैट्स में ये करा है, हाँ या ना? मीडियन का फॉर्मूला समझ में आया? ठीक है, इस क्वेश्चन में यही दे रखा था कि आपका जो फॉर्मूला है उसके बारे में हमें बताना है क्या सही नहीं है, तो मतलब गलत। ठीक है, अब फॉर्मूला यहाँ पे लिखा नहीं, फॉर्मूला वही पीछे जो था वही है। तो आई का मतलब क्लास इंटरवल है, एल एम का मतलब लोअर लिमिट है इंटरवल की, एफ का मतलब है टोटल फ्रीक्वेंसी। तो तीनों बातें ही सही हैं। तो अब हमारा तो तीनों बातें ही सही हैं, हमसे पूछा है गलत क्या है, तो हम क्या लिख कर आएंगे कि आपका ना ही फर्स्ट गलत है, ना ही सेकंड गलत है, ना ही थर्ड गलत है, क्योंकि तीनों बातें सही, तो हमारा ए आ जाएगा। मैथ अच्छा नहीं लगता।
देखो मैं दोबारा बताती हूँ, ये बहुत आसान है। मीडियन क्या होता है? बीचों बीच, ठीक है। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चीजें हैं। ऊपर वाली जो है तीन छोड़ दो, नीचे वाली तीन छोड़ दो, ये आ गई मीडियन की क्लास, ठीक है। इसकी लोअर लिमिट क्या है? साठ, तो यहाँ फॉर्मूले में लोअर लिमिट लिख दी है। जैसे कि अगर मैं आपको बता के दिखाऊं, यहाँ पर अगर हमारा होता, चलो यही समझ लो साठ, ठीक है, और वरना कहोगे और कंफ्यूज कर रही है। एन बाई टू होता है, एन होता है आपका टोटल फ्रीक्वेंसी का, यहाँ पे इसका टोटल किया तो पचास था, तो पचास बटा सौ। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो कि एक ऊपर वाली है तो वो चौबीस हो गई। इस इंटरवल में आपकी फ्रीक्वेंसी कितनी थी? बारह, और ये विड्थ कितनी थी? ये बीस की, ठीक है। आया समझ में? ठीक, तो लकी बालियान को तो समझ में आ गया है। ये आपका मीडियन था, इसका फॉर्मूला लिख लो, इस पे क्वेश्चन स्टैट्स पे आ रहे हैं, ठीक। Question number fifty nine, in the context of problem solving, यानी समस्या समाधान के संदर्भ में शिक्षक की निम्नलिखित में से कौन सी भूमिका है? भाई समस्या की स्थिति बनाएंगे हम, अरे समस्या आ गई, मैथ्स आ गया। कक्षा में भयमुक्त वातावरण बनाएंगे, भाई डरो मत, हम कर लेंगे। समस्या को समझने, परिभाषित करने और उसे बताने में बच्चे को हेल्प करेंगे, तो तीनों चीज़ें करेंगे, तीनों पॉजिटिव हैं, ठीक है। ठीक, तो हमारा वन टू थ्री तीनों आ जाएगा, बी आ जाएगा। कोई मुश्किल नहीं थी इस क्वेश्चन में, ये सी टेट जैसा क्वेश्चन था। गोपाल बेटा क्या क्वेश्चन है तुम्हारा? अब देखो ईवीएस की पैडागॉजी से क्वेश्चन आया है। हाँ रिया, पीहू, रिचा समझ आ रहे हैं, रिचा को बिल्कुल है ना बेटा, तीनों बातें सही थी तो बी होगा ना, सोच क्या रहा है गोपाल। अब साठ देख ले, देख प्रारंभिक लेवल पर ईवीएस अधिगम से बच्चों को निम्नलिखित में से किसके विकास को बढ़ावा मिलता है? पहला, एक भाषा जिससे वो अपने आप को डिस्क्राइब करते हैं, अरे मैंने शेर देखा, शेर में जो थी इतनी बड़ी बड़ी मूछें थी शेर की, इतना लंबा था वो, ठीक है। स्किल्स नीडेड, कैसे कौशल चाहिए कि अपने इन्वायरमेंट के बारे में जाने, सॉल्यूशन ले प्रॉब्लम के, तो एक्सपेरिमेंट करना, प्रयोग करना, अवलोकन करना, वर्गीकरण करना, ये सारे प्रोसेस स्किल्स हैं जो ईवीएस में हम सीखते हैं। दोनों बातें सही हैं, आपका आंसर साठ का ए है। इकसठ, अब देखिए सोशल साइंस की पेडागॉजी से क्वेश्चन आया। अच्छा ठीक है भाई मैं देख दूंगी, ठीक है। तू पहले लेजी की स्पेलिंग सही कर रहे, एल ए एस वाई लिख रहा है, एल ए जेड वाई होता है, ठीक है। लेसी, लेसी नहीं भाई, लस्सी लग रहा हो, लेजी है, मैं देख दूंगी भाई। आप पूजा, लवी, ज्योति, आकाश, हेमा, इतने सारे डी किसको भेज रही हो? सामाजिक विज्ञान के औपनिवेश परिप्रेक्ष्य यानी कि आपका कॉलोनियल यानी जो अंग्रेज जो हम पे राज करते थे के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? भारत में औपनिवेशिक काल में सामाजिक विज्ञान पाठ्यचर्या के विकास में बहुत योगदान दिया है। हाँ, वो सिविक्स वगैरह लेकर आए। अंग्रेज ही थे जिन्होंने भारत का इतिहास पहली बार लिखा था, ठीक है। तो इकसठ की अगर हम बात करें तो दोनों ही बातें सही हैं। औपनिवेशिक इन काल में यानी कॉलोनियल पीरियड, भारत जब कॉलोनी था अंग्रेज़ों की, तो आपका डी सही रहेगा। अब देखो ये आ गया है एक फैक्चुअल क्वेश्चन, एक किताब का नाम है और पूछ लिया भाई ये किसने लिखी है, ठीक। लुप्त किशोर, वेनिशिंग एडोलोसेंस, ये किसका काम है? कर्ट लुइन का, एलिस डेविस का, Albert Bandura, Bobo doll experiment, social learning theory, Kurt Lewin जिसने टिपोलॉजी वाला काम दिया था, behaviour is the function of person and environment, ये इक्वेशन कर्ट लुइन ने दी थी। भाई ये काम है एच जेड फ्रीडनबर्ग का, ठीक है। ये इनकी किताब का पोस्टर है, आप देख सकते हैं। एक सर्च, कोई होलो बेयर्ड नहीं, यंग अमेरिकन यूथ, ठीक है, जो कि ये किताब इतनी फेमस हुई थी, ये किताब दस बार इसके रीप्रिंट हुई थी, ये इतनी बिकी थी कि मतलब अमेरिकन युवा बड़ा परेशान है, ख़त्म होता जा रहा है युवापन और मतलब अब्यूजेस में लिप्त हो रहा है, बोर हो रहा है, ऐसी ये थी, ठीक है। तो इसका आंसर जो रहेगा बासठ रहेगा, ठीक। ऐसे क्वेश्चन कहाँ से प्रिपेयर करें? पी वाई क्यू कीजिए, ठीक है। एक भी P Y Q P R T का, एन टी टी का, स्पेशल एजुकेशन का, टी जी टी के जितने पेपर हुए हैं और पी जी टी के जितने पेपर हुए हैं उनकी पेडागॉजी का नहीं छोड़ना, ठीक। पहले इनको तो कर लें इतने हज़ारों के क्वेश्चन, फिर देखेंगे कौन सा रह गया, ठीक। भाई लवी, उम्मीद है कि आपका, मुझे तो दो महीने की छुट्टियां दिख रही हैं, उसमें होगा, बाकी देखते हैं। भाई बैच लेने के लिए आप notebook academy application download कर सकते हो, वहाँ पे आपको बैच मिल जाएगा। क्वेश्चन रिपीट होते हैं।
किशोरों पर यौवन के मनोवैज्ञानिक, और ऊपर से बात यह है कि आपकी ना सोच बन जाती है, आप जैसे जैसे मेरे साथ क्वेश्चन लगाओगे ना, आप सही मतलब उस जैसा ही सोचने लगोगे जैसे मैं सोचकर सटीक आंसर तक पहुंचती हूँ, तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। भाई एनटीटी की कोई किताब नहीं है, ठीक है, कि जिसे मैं कहूँ इससे पढ़ लो। एनआईओएस के थोड़े डीएलएड के नोट्स हैं और ईसीसी के, वो आप देख सकते हैं। किताब, एक किताब से कभी किसी का बेड़ा पार नहीं हुआ है, तो इस चक्कर में मत रहना। एडोलेसेंस स्कीम करवा देना, बहुत क्वेश्चन आते हैं एडोलेसेंस से। Okay Aarti, I will do it, है ना। हाँ बिल्कुल आप ले सकते हो हरिओम, अभी बैच स्टार्ट हुआ है, हफ्ता दस दिन ही हुआ है, हफ्ता ही हुआ होगा, दो ही तीसरी क्लास ही तो कराई थी आज मैंने। हाँ ठीक है चलो। किशोरों पर, और वो आपको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी जो लाइव हो चुकी, तो ऐसा नहीं है तुम बाद में भी देख सकते हो विद पीडीएफ। किशोरों पर यौवन के मनोवैज्ञानिक प्रभाव के कॉन्टेक्स्ट में कौन सी बात सही है? शारीरिक विकास की विशेषताएं सामाजिक विकास को प्रभावित करती पाई जाती हैं, है ना, शारीरिक विकास करता है क्योंकि सारे विकास एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। पतला रहने और आकर्षक दिखने की प्रेरणा किशोर लड़कियों की प्रमुख चिंता। हाय मैं कैसी लगती हूँ, हाय ये ड्रेस तो मैं पहले पहन चुकी, उसी शर्ट आप मेरी बहन की बेटी अभी किशोर अवस्था में आई है तो वो you don't know anything, ठीक है, मुझे <laughs> मुझे भाषण देती है, तो ठीक है। तो ये दोनों बातें सही हैं, आपका तिरसठ का सी सही रहेगा। आप देख सकते हैं बॉयज़ में प्यूबर्टी टाइम बारह से सोलह रहता है, गर्ल्स में दस से चौदह रहता है, ठीक है। और लड़कियों में फिर डेट वगैरह आना, ये सारी चीज़ें, ब्रेस्ट डेवलपमेंट और ये सारे फिजिकल चेंजेस और सेक्सुअल चेंजेस आ जाते हैं। लड़कों में भी डीपनिंग ऑफ वॉइस और enlargement of genitals, first ejaculations, androgens ये बनने लग जाते हैं, यानी स्पर्म सेल प्रोड्यूस होने लग जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, भाई स्कूल के गार्डन की बात किसने की थी? मॉन्टेसरी ने, डुई ने, रूसो ने। अब अपने को तो याद आते हैं फ्रोबल, उसने तो किंडर गार्डन की बात की थी, मगर देखिए मॉन्टेसरी ने भी डिडक्टिक एपरेटस यानी संवेदी शिक्षा पे काफ़ी काम किया, तो ठीक है, यानी और इसने तो कहा था कि राइटिंग बिफोर रीडिंग, ठीक है। गोपाल देखिए सेम चीज़ें, बस ये है कि स्पेशल एजुकेटर वाले में आपको थोड़ी दिव्यांगता डिटेल में करनी होती है, ठीक है। डुई, डुई ने देखिए आपको सामाजिक संदर्भ में पढ़ने की बात की गई है। रूसो ने क्या कहा था, नेगेटिव एजुकेशन की बात की है, जो आप पढ़ा रहे हो उससे बिल्कुल विपरीत पढ़ाइए, तब जाके कोई बड़ी आप पढ़ा पाओगे आप, ठीक है। जो अभी पढ़ा रहे हो वो बकवास है, ये कहा था इसने। तो तीनों बातें सही हैं, आपका आंसर डी आ जाएगा।
अब भारत माता पेंटिंग, स्टैटिक जीके का क्वेश्चन यहाँ आ गया, ठीक है। भारत माता पेंटिंग के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इसको रविंद्रनाथ टैगोर ने पेंट किया, इसको रविंद्रनाथ टैगोर ने तो नहीं किया, अबिंद्रनाथ ने किया है जो इसका कजन है, काटो। 1905 में एक रिस्पॉन्स था बंगाल पार्टीशन के अगेंस्ट में, ये भारत माता की पेंटिंग बनाई गई, ये बात सही है। तो पैंसठ का ओनली टू सही है, बी आ जाएगा। ये है भारत माता की पेंटिंग, ठीक है। इसको अब अबिंद्रनाथ टैगोर ने किया था 1905 में, ठीक है। However the painting was first painted by Bankim Chandra Chatterjee in 1870s, ठीक है। एक आपका सैफरन यानी कि आपका नारंगी रंग में एक महिला है जो एक साध्वी के तौर पर जिसे ड्रेस किया गया है, ये है भारत माता। इमेजिन किया गया कि भारत माता होगी तो ऐसी होगी, साड़ी वाली, ठीक है। और उसके हाथ में एक किताब है, उसके हाथ में जो है, ठीक है, ये चावल के आ, जो है चावल की प्योधे हैं, ठीक है, और एक सफ़ेद कपड़ा है, ठीक है, एक रुद्राक्ष है, ठीक है, ये सफ़ेद कपड़ा ये रहा, ये चावल की प्योध ये रही, ठीक। तो इसके चार हाथ में ये है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक। तो नेफ्यू थे ये इंडियन पोएट रविंद्रनाथ टैगोर के, अबिंद्रनाथ टैगोर, उन्होंने ये भारत माता पेंटिंग बनाई थी, ठीक है। हाँ, इसके बाद आ गया आपका अगला छियासठ, योगा एजुकेशन से क्वेश्चन, योगा से ही होगा, ये आपका DSSSB पास, यहाँ से क्वेश्चन आता है, ठीक है। नहीं रीना ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं बेटा सिमरन, आप पढ़ लो बस, ठीक है। कोई लाइव नहीं देख पाता रिकॉर्डेड देख लो, मगर पढ़ो ज़रूर, ठीक। ये जितनी ये सीरीज़ चल रही है, ठीक है, अगर किसी ने मेरा कोर्स नहीं भी लिया है तो इनके फ्री पीडीएफ आपको Notebook academy में फ्री क्लासेस में मिल जाएंगे, वहाँ से पढ़ लो, मगर लगो, ठीक है। और बाकी जो बैच वाले बच्चे हैं वो थियरी के क्वेश्चन आते हुए देखते हैं तो उनको खुशी होती होगी कि हम सही पढ़ रहे हैं, ठीक। छियासठ, योग का अर्थ विभिन्न व्यक्तियों के लिए विभिन्न हो सकता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन यानी कौन सी स्टेटमेंट सही है? यह शरीर को बीमारियों और विकारों से मुक्त रखने का एक तरीका है योगा, बिल्कुल सही, जो कि मैं आजकल बिल्कुल नहीं कर रही, मोटी होती जा रही हूँ। इसमें ध्यान के माध्यम से विश्राम का अभ्यास शामिल है, सही है, दिमाग नहीं भटकता, विचार नहीं आते इतने। इससे आप एक शांति प्रिय ज़िंदगी जी सकते हैं। तो कल से पक्का योगा स्टार्ट करेंगे। योगा बढ़िया हो जाता है धीरे धीरे। पहले तो आप ऐसे बिल्कुल, पहले ना मैं बिल्कुल हाथ भी नीचे लगा लेती थी, अब देखिए ऊपर ही अटकी रह जाती हूँ। तो योगा धीरे धीरे करते हैं तो बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी, नियम और आपकी हर चीज़ सटीकता से, टाइम से होती है।
तो कल से योगा करेंगे सभी, ठीक है, हम भी। पूछना मुझे कल की क्लास में मैडम आज योगा किया या नहीं, या शनिवार सोच के लेट उठी कि कल छुट्टी है। चलो भाई 67, खेलने से बच्चों में कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानात्मक विकास यानी सोच, चिंतन, तर्क शक्ति से वाली बात, इसमें किस में हेल्प मिलती है? खेलना कई चीज़ें सीखने का अवसर देता है, बिल्कुल देता है। खेल मेमोरी को विकसित करने और विकल्पों का एनालिसिस करने, तर्क करने, सोचने की क्षमता, यहाँ से पिट्ठू पे यहाँ से बॉल मारेंगे तो वहाँ से वो गिर जाएंगे, नहीं ऐसे मारो, तो सब चीज़ें आप दिमाग लगाते हो, दोनों बातें सही हैं, तो आपका आंसर आ जाएगा ए सही। 68, ये एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, यानी फैलती नहीं है। खांसी आपका पड़ोसी कर रहा होगा, फट से आप पकड़ लोगे, मैं तो सबसे पहले पकड़ लूँगी, ठीक है, तो ये ये तो कम्युनिकेबल हो गई। हार्ट स्ट्रोक, ये ऐसे कम्युनिकेबल नहीं होता कि इसके हार्ट अटैक पड़ गया तो आपके भी पड़ जाएगा, ये कम्युनिकेबल नहीं। मीजल्स, खसरा माता जिसे कहते हैं, ये है। मम्स भी आपके कम्युनिकेबल हैं कि उसके पास जाओगे तो आपके भी हो जाएंगे, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। अब बताओ ये कोई मुश्किल क्वेश्चन है? ना ना, तो देख लो। अब ये देखिए पॉलिटी का क्वेश्चन आ गया। वैसे संजीव सर गांव गए हुए हैं तो मैं उनसे कराती ये क्वेश्चन, मुझे कराना पड़ रहा है, ठीक। तो पॉलिटी देखिए आपको बड़े इंपॉर्टेंट रहेगी आपके जीएस में भी। पार्ट ए ढंग से किए बिना ना ही पीआरटी निकलेगा ना ही एनटीटी निकलेगा। तो जो पार्ट ए को ये सोचते हैं ना, ए ये क्या है, मेरिट ही नहीं बनेगी, 165 मेरिट जा रही है बताओ। पार्ट बी में तुम 100 ले आओ तो भी पार्ट ए में 65 लाने पड़ेंगे ना, तो दोनों पे काम करो भाई। भारतीय संविधान के राज्य की नीति के निर्देशक नीति यानी डीपीएसपी के तहत कौन सा अनुच्छेद सीधे बच्चों से संबंधित नहीं है? तो भाई 69 का आपका जाएगा ए, आर्टिकल 48। मैं बता देती हूँ कौन से कौन से आर्टिकल हैं। आर्टिकल 47 जो है वो कहता है ड्यूटी है स्टेट की कि वो रेज करे लेवल ऑफ न्यूट्रिशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ताकि इम्प्रूव हो पब्लिक हेल्थ। तो कहीं ना कहीं ये बच्चों से संबंधित हो गया। आपका 48 कहता है कि आप एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री, पशुपालन की बात है, तो इसमें तो पशु पाल रहे हैं, बच्चे कहाँ पाल रहे हैं, तो ये 48 इसका आंसर हो गया। 41 में बात है right to work, to education और पब्लिक असिस्टेंस सर्टेन केसेस में, तो शिक्षा की बात आ गई, बच्चों से संबंधित है। Provision for just and human conditions for work और मैटरनिटी रिलीफ। अब मैटरनिटी रिलीफ में बच्चे आ गए, यानी कि बच्चे जो पैदा होने वाले हैं उनकी माओ को मैटरनिटी पैदा हो गए, फिर उनकी माओ को जो छुट्टी मिलती है उसकी बात, तो ये भी रिलेटेड है।
सत्तर, ईवीएस पेडागॉजी का क्वेश्चन लगाइए। हम्म, अर्चना, रीना, हेमा, अर्चना, शबनम, यदा, ठीक। लड़कियां ही, लड़के कितने हैं क्लास में, हाथ खड़ा कीजिए। ठीक है, ये लड़के अभी तो ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, बाद में आएंगे मेरे पास, मैडम पेपर आ गया अब क्या करें हम, तब आते हैं ये। ठीक है, इसलिए लड़कियां बाजी मार जाती हैं। ठीक है, ये सोचते हैं अभी हम एसएससी निकाल लेंगे, ये निकाल लेंगे, वो निकाल लेंगे, फिर भर्ती आती है टीचर की, फिर कहते हैं मैडम अब क्या करें बताओ। ठीक, ईवीएस में सहकारी अधिगम के सिद्धांत क्या है? पॉजिटिव एक दूसरे से संबंधित, ये सही है। ये देखो कितना अल्पसंख्यक हो रखे हैं लड़के, आकाश, आरसी बेनीवाल, हरिओम, देखो गिन के आ रहे हैं, चार आकाश, गिनती में हो तुम भाई, निश्चल पाँच। पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस की बात सही है, इक्वल स्टेटस हो, अंतरक्रियाओं का समान स्तर हो, हर बंदे की जवाबदेही हो, तो तीनों बातें सही है, तो आपका आंसर सी आ जाएगा। डी। अब देखिए जो आपने देखा होगा, आशीष सर से कौन कौन पढ़ रहा है बेटा, क्या करूं अब मैं, मैं देख कर ही बता पाऊंगी, आप बार बार लिखने से थोड़ी कुछ होगा। क्रिएट वीडियो मैम, लड़कियों के हाथ उठवा लो, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, आप में से किस किस ने आशीष सर की क्लास लगा रहे हो पार्ट बी की? हाथ खड़ा करो वो बच्चे। DSSSB part B की क्लासेस आशीष सर की चल रही हैं जिसमें वो पोषण करा रहे हैं, वो बच्चे हाथ खड़ा करो जो बैच में क्लास लगा रहे हैं। अच्छा लवीशा लगा रही है, ठीक है। समय, अर्चना, रीना, स्काई, रीना, लविश, अंबिका, अन्नू। सर ने पोषण कराया ना तुम्हें, नवू, तो बहुतों को लगा पोषण क्यों करा रहे हैं, ये पार्ट बी में कहाँ से आता है। बेटा बहुत सोच समझ के हम चीज़ें करा रहे हैं। ये देखो क्वेश्चन, पोषक तत्वों और उसके स्रोतों का निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन सही नहीं है? सही नहीं है तो गलत है। सर ने तुम्हें पोषण कराया है कि कौन सी चीज़ से क्या मिल रहा है, है ना। तो क्वेश्चन तुम्हें पहचान में आया, देखने को मिला। अब देखिए राइस से प्रोटीन नहीं मिलता, राइस से मिलता है आपको कार्बोहाइड्रेट, तो इसका आंसर जो रहेगा वो बी रहेगा। ठीक, 72, लय, डिजाइन, गति और अभिव्यक्ति। लय में जो है हम लय है, डिजाइन है, अब मूवमेंट है, मूवमेंट शरीर की, ठीक है, और एक्सप्रेशन है। तो भाई ये तो आप नृत्य में लाते हैं, तो ये आपका डांस रहेगा। रिदम म्यूजिक में जा रहा था मगर हमारी मूवमेंट जो है वो म्यूजिक में नहीं जा रही थी, तो हमारा आंसर ये नृत्य रहेगा। आर्ट एजुकेशन से क्वेश्चन आ रहा है। अगला, the growth spurt during puberty involve, यानी यौवन के दौरान वृद्धि में, अभी हमने प्यूबर्टी की एक स्लाइड लगाई, वही प्यूबर्टी से एक और क्वेश्चन आ गया। रैपिड इंक्रीज होता है आपका हाइट और वेट में, बिल्कुल ग्रोथ स्पर्ट यानी एकदम से हाइट बड़ी होती है, वजन बढ़ता है। इंटरनल ऑर्गन्स के साइज में चेंज होता है, फंक्शन करने लगते हैं कुछ, मतलब जैसे एग प्रोड्यूस होने लग जाएगा महिलाओं लड़कियों में, तो ये दोनों बातें सही हैं, ठीक है। हमसे दोनों बातें पूछी थी तो हमारा आंसर सी आ गया। चौहत्तर, आर्ट एजुकेशन से एक और क्वेश्चन, कौन सी कला मुख्य रूप से विविध सामुदायिक समूहों के पारंपरिक पारंपरिक कला रूपों को दर्शाती है? तो जैसे कि बिहार में मधुबनी पेंटिंग, वर्ली आर्ट, ठीक है, पोचमपल्ली, ये सब आपने देखा है ना, तो एक पर्टिकुलर क्षेत्र में ये लोकेटेड है, तो ये कहलाती हैं आपकी रीजनल आर्ट। कैलीग्राफी सुंदर सुंदर लिखना, कॉन्सेप्ट का कोई आर्ट नहीं है आपका, एब्स्ट्रैक्ट आर्ट ये भी नहीं है, तो आपका आंसर ए जाएगा, ठीक है। मैंने एक वीडियो भी बनाई थी स्टैटिक जीके की, Notebook academy यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी आपको, वहाँ पे मैंने ये सारी फोक पेंटिंग्स कौन सी होती हैं और ये आपके ये जितने भी मैंने वस्त्र बताए ये सारे पढ़ा रखे हैं, ठीक है। आप देखिएगा, वो वीडियो मैंने बड़े मन से बनाई थी, ठीक। चलेगा, पिचहत्तरवा क्वेश्चन करेंगे। Notebook academy अभी हमारा यूट्यूब चैनल है, भी हमारा हबी बोलने वाली मैं, ठीक है, संजीव सर का चैनल है, तो आप उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैम मुझे बता दीजिए उसमें क्या बता दूँ भाई, भाई हम करंट ही कर रहे हैं अभी तो, है ना, लाइव चल रहा है बैच DSSSB के। पिचहत्तरवा क्वेश्चन, कोलबर्ग के नैतिक तर्क के सिद्धांत के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? Moral reasoner conserves morality as a matter of acting in accordance with justifiable principles. नैतिक तर्ककर्ता नियोजित सिद्धांत के अनुसार कार्य करने के मामले में नैतिकता का संरक्षण करता है। हाँ जी, ये ऐसा करता है कन्वेंशनल मोरालिटी में।
ठीक है, जो कि आपका लेवल टू है जी करता है। उसकी थियरी जो थी वो जेंडर डिफरेंस से फ्री थी नहीं, भेदभाव था, उसने लड़कों के इंटरव्यू लिए थे, लड़कियों के तो लिए ही नहीं थे, ठीक है। और उसकी थियरी जो थी सिर्फ जस्टिस पर आधारित थी। इसका जो है क्रिटिक किया था कैरल गिलिगन ने, जिसने कहा था जिसने कहा था कि भाई आप जो महिलाएं जो होती हैं उनकी नैतिकता जो होती है वो जुड़ी होती है एथिक्स ऑफ केयर से, ठीक है। तो हमारा सिर्फ वन सही होगा, ओनली वन, तो हमारा डी सही होगा, ठीक है। तो ये थे आज के पिचहत्तर क्वेश्चन। पेड टेस्ट लेने के लिए मतलब आप हमारा बैच ले सकते हैं यहाँ पे। Notebook academy हमारी एप्लीकेशन है, वहाँ पर जाइए, वहाँ पे आपको PRT, special education, nursery teacher जो टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं या एमटीएस वगैरह की, उनके लिए जनरल बैच, ये बैचेस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। पीआरटी का बैच पहले हज़ार बच्चों के लिए सात सौ का है, फिर नौ सौ का हो जाएगा। और जिन बच्चों ने ये वाला बैच लिया है और इस दौरान भर्ती नहीं आती है, ठीक है, बैच पूरा हो गया, उसके बाद भर्ती आई, ठीक है, तो हम दोबारा एक और बैच अगर उस टाइम पर हमने निकाला तो जिन बच्चों ने ये वाला बैच ले रखा है उनको पीआरटी 2.0 फ्री देंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, जुड़ सकते हैं। मैडम और पढ़ाओ। आ, हेमा मुझे अभी वीडियो एक और बनानी है चंडीगढ़ की, कि पीआरटी एनटीटी की डेट आ गई, ठीक है। हाँ, एनटीटी के लिए आप नर्सरी बैच ले सकते हैं और चंडीगढ़ का भी एक एनटीटी बैच है। चलो भाई बाय बाय, मिलते हैं। और टीजीटी वालों भर्ती आ गई है, तुम देख लेना।